भक्तों, बोलिये स्री वैश्णो मैया की जै तो भक्तों, आईए आज आप सभी को मा वैश्णो धाम की एक सची कथा भक्त स्रीधर की आप सभी को सुनाते हैं और जो भी भक्त सचे मन से, सची स्रद्धा भाव भक्ती से सुनते हैं मा उनका कल्यान करती हैं जै माता दे करेमा भगतों का कल्यान सचे मन से जो भी आए देती है मरतान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान जम्म में कटरा नगरी भड़ी ही पावन सुथरी कि कैसे माता रानी अपने भगतों की प्रात्ना सुनकर उनके सभी कष्ट दूर कर देती है माता को जो भी भगत सचे मन से याद करता है माता रानी उनकी पुकार सुनकर जरूर आती है और सब उख्षाएं पूर करती है जै माता दे करे वो मा की पूजा नहीं कोई काम था दूजा भगत वो बड़ा ही निर्धन फिर भी कर कन्या पूजन भगत वो बड़ा ही निर्धन फिर भी कर कन्या पूजन लेकिन स्रीधर के घर में ना थी कोई संतान करेमा भगतों का कल्यान बात स्रीधर की सुनकर माने सपने में आकर बोली की मत करो चिन्ता होगी सब पूरण इच्छा तो भगतों इस तरह भगत स्रीधर हर रोज सुबह सवेरे उठकर असनान आदि करके मा की पूजा पाठ करता और समय समय पर कन्याओं को भोजन करवाता लेकिन भगत स्रीधर को एक ही चिन्ता सताय जाती कि मेरा वन्स कैसे चलेगा एक दिन पूजा अर्चना के बाद भगत स्रीधर मां से विंती करने लगा के मां मैं सच्चे मन से आपकी भथ्ती करता हूँ क्या मैं इसी तरह बदहाली में रहूँगा और मेरा वन्स चलेगा के नहीं लगाओ एक भंडारा बुलाओ गाओ कुसारा जो भी कोई मिलता जाए वो भोजन करने आए कह स्रीधर को इतना मां हो गई अंतर ध्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान नाम मेरा भैरो नान जोन्हों नौत है तुम्हें क्या नहीन क्यात है नहीं यहां हम है अकेले है मेरे से भक्तों जब सुबह स्रीधर की आखें खुली तो उसने सोचा कि मां ये जो आपका आदेश है मैं कैसे पूरा करूंगा मैं तो इतना निर्धन हूँ ये कैसे हो पाएगा फिर हर रोज की तरह उसने मां की पूजा अर्चना की और मां का आदेश मान कर गाउं की ओर चल दिया जो भी मिलता उससे कहता कि कल मेरी कुटिया में माता का भंडारा है और रास्ते में भैरोनात का डेरा पड़ता था उसने उसे भी नियोता दिया उसकी बात सुनकर भैरो बोले नाम मेरा भैरोनात है तुम्हे क्या नहीं ग्यात है नहीं यहां हम है अकेले है मेरे सैकलो चेले सभी वो साथ में आए और सब भोजन खाए ना इतना घर में तेरे अन तुम तो बड़े हो निर धन ना इतना खरम तेरे अन तुम तो बड़े हो निर धन लोट जवाब इसे अब भी सीधर वह तिलो मेरी मान करेमा भकतों का कल्यान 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 जोगला दिन फिर आया देख स्री धर हर साया मा कथा खेल ही न्यारा भरा है सब भंडारा तो भक्तों बोली ये स्री वैशनो मिया की जै बाबा भैरोनात की बाते सुनकर श्रीधर पंडित ने हाथ जोड़कर सारी बातें बताई और कहने लगे कि माता के आदेश से मैं भंडारा लगा रहा हूँ तो भैरोनात ने सोचा कि देखते हैं क्या सच में श्रीधर को कोई कण्या दिखाई दी अगर ऐसा है तो देखा जाए कि ऐसी कौन सी सकती है जिसके दम पर श्रीधर पंडित भंडारा लगा रहा है और भैरोनात ने भंडारे में आने की हामी भर ली हलवा पूड़ी मिठाई सबने भर पेट है खाई कन्या बड़ी ही सुन्दर बाट रही सबको जाकर उस कन्या की तरफ गया जब भैरो जी का धान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा जब एकाई भूजन ये खाऊं, पीने को मदिरा चाहूं, नहीं भूजन ये चहिए, खाने को मान से लाएं। भक्तों, भक्त श्रीधर ने देखा कि सुबह सब भंडारा तैयार हो गया। वो बड़ा ही प्रसन हुआ, सब ग्रामवासी आ गये, भक्त सब को बड़े प्रेम और आदर भाव से भंडारा खिलाने लगे। एक बड़ी ही अद्भुत कन्या सब को भोजन करा रही थी। बाबा भैरोनात की उस कन्या पर नजर पड़ी तो, उसने सोचा कि चरूर इस कन्या में कोई सकती है, वो कन्या से कहने लगे। बोलिये जान लो तुम, बात मेरी मान लो तुम, लाजना तुमको आए, साथु ओको क्यों लजाए। हाथ पकड़ना चाहा कन्या हो गई अंतर ध्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा आए करेमा भगतों का कल्यान क्यों इसे जो प्रमुआ पितिक जाऊं। तुम्हें मैं खोज हिलाऊं। छुपो चाहे कहीं भी जाके, ढूड़़ूगा मैं आके। भक्तों, भैरों ने सोचा कि जरूर इस कन्या में कोई खास बात है। क्यों ना इसकी परिक्षा ली जाए इसलिए उन्होंने कन्या से कहा कि हे कन्या हमें ये भोजन नहीं करना हमें मांस और मदिरा सेवन करना है तो कन्या कहने लगी बाबा ये वैश्नो भंडारा है साधू होकर मांस और मदिरा की मांग कर रहे हो कैसे साधू हो तुम भैरो को कन्या की बात पर क्रोधा गया और उठकर जैसे ही कन्या का हाथ पकड़ना चाहा कन्या उजल हो गई भैरो ने अपने तपोबल से देखा कि कन्या त्रिकूट परबत की ओर चली गई तो उसके पीछे लग गए तो माता ने गुफा में अपने आपको छुपा लिया और भैरो कहने लगे पास गुफा के आया साधू एक उनको पाया बोला भैरो बच जाओ वक्त है लोट ही जाओ बात न मानी साधू की भैरो को थाया भिमान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों करेमा बोला मेरा वार समभालो कन्या को बाहर निकालो भक्तों भैरोनाथ ने उस साधु की एक बात ना मानी और उसको फटकार लगाते हुए गुफा में घुशने लगा माता ने सोचा की भैरो बड़ा ही अनाडी है तो अपने त्रिसूल से गुफा के पिछले भाग में से रस्ता बना कर निकल गए और त्रिकूट परबत की चोटी पर जाकर फिर से एक गुफा में जाकर बैठ गई लेकिन भैरोनाथ ने जिदना छोड़ी और खोजते हुए वहीं पहुँच गया और देखा कि गुफा द्वार पे लांगुर वीर पहरे पे बैठे हैं जो लांगुर को ललकारा मिला है जवाब करारा जो भैरो पढ़ गया भारी आई फिर मा की बारी माता ने वध करने को तिर सूल लिया है तान करेमा भगतों का कल्यान भगतों का कल्यान बोला है माता रानी मेरी थी ये नादानी तुम्हें पहचान न पाया गर्वने है भरमाया भगतों बोलिये वैश्णों मैया की जैए जब माता ने देखा कि भैरोनाथ लांगूर वीर को हरा देगा तो खुद अश्ट भुजा रूप में आ गए और अपने तिर सूल से भैरोनाथ की गर्दन पर वार कर दिया माता के वार से भैरोनाथ की गर्दन कटकर दूर जा गिरी तो भैरो को अपनी गलती का एहसास हुआ और माँ से माफी मागने लगा मुझे तुम माफ कर दो ऐसा कोई मुझे को वर दो हो ना तब भंग ये मेरा चरन का दासम तेरा करुणा माई मात ने फिर भैरो को दिया वर दान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान जो मेरे द्वार पिर दान का कल्यान वो दर तेरे भी जाए वर्न दर्शन उसके तू अधूरे माने जाए तो भगतों बोलिये श्री वैश्नो मैया की जैए भैरों के बचनों को सुनकर माता कहने लगी हे भैरोनात तुमने अपने तपोबल का गलत इस्तेमाल किया और अभिमान किये इसलिए मुझे तुम्हारा वध करना पड़ा अब तुम्हारा अभिमान दूर हो गया है इसलिए मैं तुम्हें माफ कर रही हूँ और जो तुम्हारा तप है वो व्यर्थ नहीं जाएगा आज के बाद जो भी मेरे दर्सन करने आएगा वो तुम्हारे दर्सन भी करेगा वरना उसे दर्सनों का फल प्रात नहीं होगा जो मा के दर है आना तो भैरो मंदिर जाना यात्रा तब हो पूरी भैरो दर्सन है जरूरी कही सुने ना पात ये तो मा का दिया वरतान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान पूरी होई सबीं चाए ना स्रीधर फूला समाए सफल हुई भक्ती मेरी मा ये किरपा है तेरी भैरोनात को वर्दान देकर माता रात को स्रीधर पंडित के सपने में आती है और उन्हें भी वर्दान देती है कि है स्रीधर तुमने सच्चे मन से मेरी पूजा की है मैं तुम्हें वर्दान देती हूँ कि तुम्हारे घर में चार पुत्र होंगे और आज के बाद तुम्हारा वंस ही मेरा पूजा करेगा जय मता दि जो करते सच्ची भगती उसे माते ना सकती तेरे दर जो भी आए कभी ना खाली जाए अपने सच्चे भगतों पे ये कर ना मा एहसान करेमा भगतों का कल्यान भगतों का कल्यान ये तब से होता आए जो इसका धान लगाए ना ही रहता वो निर्धन ना ही कोई विपदाए तो भगतों इस प्रकार स्रीधर भगत ने फर्यात की हे मातारानी जो भी भगत सच्चे मन से तुम्हारी भगती करते हैं उनकी सब इच्छाएं पूर करना अता भगतों सच्चे मन से माता की भगती करने वालों की सब इच्छाएं माता पूरी करती हैं और युगों-युगों से मा भगतों पे कृपा की बरसात कर रही है ये डियस पाल ने माना मा की महि मा को जाना ये तो मा तेरा करम है चली जो मेरी कलम है फोज सुरे से कुवर ना मैया ना इतना है ग्यान करे मा भगतों का कल्यान करे मा भगतों का कल्यान